हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है अपने। शिखा बहुत ही समझदार सुशील महिला है। उसकी एक बेटी है जिसका नाम नव्या है। शिखा का पति दीपक एक साधारण सी नौकरी करते हैं। उसी के विपरीत शिखा की देवरानी प्रीति अपने माँ बाप की इकलौती संतान है। प्रीति का पति सरकारी नौकरी करता है। दोनों एक ही शहर में रहती थीं। पर दोनों के स्वभाव में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। एक दिन प्रीति अपनी जेठानी के घर गई। ये क्या भाभी, आपके हाथ पैर कितने रूखे हो गए हैं, आप कुछ करती क्यों नहीं। मानती हूँ आप पार्लर नहीं जाती तो घर में बुलवा लीजिए और मैनीक्योर पेडीक्योर करवा लीजिए। भाभी देखो आपका चेहरा भी रुआसा रुआसा हो रहा है, फेशियल करवा लेना। देखिए मेरा मुंह और मेरे हाथ पैर कितने सुंदर हैं, थोड़ा बहुत तो खुद पर खर्च कीजिए। अरे पैसे बचाकर क्या करोगे, मैं बुक कर देती हूँ, आप पैसे दे देना, प्रीति अपनी जेठानी शिखा को कहती है। शिखा बोली, नहीं नहीं प्रीति, मैं घर में ही हाथ पैर साफ कर लूँगी, फालतू में इतने पैसे क्यों बर्बाद करना। वैसे भी कभी उनको तनख्वाह मिलती है तो कभी आधी मिलती है, कुछ महीने से आधी तनख्वाह मिल रही है, उसमें बच्चों की पढ़ाई, घर का खर्च सब कुछ देखना पड़ता है। प्रीति बोली, छोड़िए इन सब बातों को, आपको पता है कल मैं मॉल गई थी और खूब सुंदर सुंदर ड्रेस लेकर आई हूँ। तभी उधर से शिखा की बेटी नव्या आई और बोली, मम्मी मेरे साइंस के ट्यूशन टीचर बोल रहे थे आपने तीन महीने से फीस नहीं दी है, ऐसा ना हो कि अंग्रेजी क्लास की तरह वो भी मुझे आने से मना कर दें। शिखा ने अपनी बेटी को समझाकर पढ़ने के लिए भेज दी। प्रीति बोली, खर्चा तो मेरा भी बहुत हो रहा है, अगले महीने मेरे घर पर किटी पार्टी है। तभी उनकी सास रीता जी का फ़ोन आया, छोटी बहू मैं थोड़े दिन के लिए तुम्हारे यहाँ आ रही हूँ, सुशांत को खबर दे देना। प्रीति सोची अब तो उसकी आज़ादी छिन जाएगी। वो तुरंत बोली, मम्मी जी आप भाभी के पास क्यों नहीं रुक जाती, उनको अच्छा लगेगा। ये बात सुनते ही शिखा के पसीने छूटने लगे कि महीने का आखिरी समय है, पर उनकी सास को भी आराम की ज़िंदगी जीना पसंद था। उन्होंने कहा, नहीं बड़ी बहू का घर बहुत छोटा है, वहाँ मुझे दिक्कत हो जाती है, मैं तुम्हारे पास ही आऊँगी। हाँ बीच बीच में बड़ी बहू से मिलने भी जाऊँगी। थोड़ी देर बाद शिखा ने प्रीति के लिए खाना लगाया तो प्रीति बोली, भाभी आप कितना कंजूसी करती हैं, रोटी में घी दिख ही नहीं रही है, पर कोई बात नहीं, आपके खाने में स्वाद है तो मैं खा लेती हूँ। बातों बातों में शिखा बोली, प्रीति तुमसे एक मदद चाहिए। प्रीति जेठानी को गौर से देखी और बोली, भाभी बहुत देर हो जाएगी, प्रिंस भी स्कूल से आने वाला है और ड्राइवर भी कब से मेरा इंतज़ार कर रहा है, अब मैं चलती हूँ, बाद में आपसे बात करूँगी। इतना कहकर वो शिखा की बात को टालते हुए निकल गई। नव्या की सहेली तानिया की माँ शिखा की अच्छी दोस्त थी। एक दिन दोनों सब्जी के बाजार में मिली तो मंजू बोली, क्या बात है, दो दिन से नव्या साइंस पढ़ने के लिए नहीं जा रही, सब कुछ ठीक तो है? शिखा बोली, वो तो पढ़ने जाती है। मंजू जी बोली, बुरा मत मानना, दो दिन से वो हमारे घर तानिया से पढ़ने आती है क्योंकि टीचर ने उसे क्लास में आने से मना कर दिया, शायद तुमने तीन महीने की फीस नहीं दी है। शिखा ने सारी बात मंजू को बताई। मंजू बोली, आजकल हर घर की यही हालत है। कोरोना बीमारी के बाद सबकी माली हालत खराब हो चुकी है। मैंने भी पति को बताया नहीं और अपने कुछ जेवर बेचकर उनकी मदद की। किससे मदद मांगती, यहाँ सबसे पहले अपने ही बुरे वक्त में मुंह फेर लेते हैं, फिर हमारा यहाँ कौन है। शिखा बोली, लगता है मुझे भी अब वही करना होगा, वरना बच्चों पर इसका बहुत बुरा असर पड़ेगा। मंजू बोली, तुम्हारे देवर तो इतने पैसे वाले हैं, तुम्हारी देवरानी आए दिन तुम्हारे घर खाने पीने के लिए आती रहती हैं। तुम उससे मदद क्यों नहीं लेती? एक बार बोलकर देखो, शायद वो कुछ मदद कर दे। बाजार से आने के बाद शिखा ने मंजू की बात पर गौर किया, पर अपने पति से इसके बारे में चर्चा नहीं की। तभी नव्या के दूसरे ट्यूशन टीचर का पैसों के लिए फ़ोन आया। तब शिखा ने प्रीति को फ़ोन किया। वो बोली, क्या बात है भाभी, कोई नया व्यंजन बनाई हैं? कोई टेस्ट करने वाला नहीं होगा, तभी आपने मुझे याद किया। शिखा हंसकर बोली, जो भी बनाती हूँ तुम्हें मैं ज़रूर खिलाती हूँ। आखिर तुम देवरानी कम छोटी बहन जो हो। शिखा ने अपनी परेशानी प्रीति के सामने रखी। प्रीति बोली, भाभी पैसे की दिक्कत तो मुझे भी बहुत है। ऊपर से मम्मी जी मेरे घर पर आ रही हैं। आप तो जानती हैं नौकरों को कितने पैसे देने पड़ते हैं। ड्राइवर है, काम वाली बाई है, मेरे तो बहुत सारे खर्चे हैं। फिर आप बताइए मैं आपकी मदद कैसे कर सकती हूँ। शिखा ने इसके आगे कुछ बोलना ठीक नहीं समझा। उसे भी समझ में आ गया कि बुरे समय में अपने भी साथ छोड़ देते हैं। शिखा सोच रही थी कि बेटी की मदद कैसे करूं, तभी मंजू का फ़ोन आया। वो बोली, शिखा मैंने अपने कुछ पैसे बचाकर रखे थे जो मैं नव्या के दोनों टीचरों को भिजवा दी। अब तुम्हारी बेटी की पढ़ाई नहीं रुकेगी। शिखा की आंखों में आंसू आ गए। वो बोली, मंजू तुम्हारी माली हालत भी मुझसे छिपी नहीं है, फिर भी तुमने मेरे लिए ये क्यों किया? मंजू बोली, ये मैंने अपनी दोस्त के लिए नहीं, बच्चों की दोस्ती के लिए किया। हम तो फिर भी किसी तरह चला लेंगे, बच्चों की पढ़ाई का नुकसान नहीं होना चाहिए। और बताओ, तुम्हारी देवरानी ने कुछ मदद करने की बात कही? शिखा ने मंजू को सारी बात बताई। मंजू बोली, इसमें नया क्या है, अच्छे बुरे का पता विपत्ति में लगता है। जब बुरा वक्त आता है तो सबसे पहले अपने ही साथ छोड़ देते हैं, जबकि उसे पैसों की कोई कमी नहीं है, दिन रात अपने पैसों का दिखावा करती है। अरे तुम्हारा नहीं तो कम से कम बच्चों का ही सोच लेती। कोई बात नहीं, ईश्वर पर भरोसा रखो, धीरे धीरे सब ठीक हो जाएगा। शिखा की सास आती जाती पर ठहरती नहीं, क्योंकि शिखा के घर में उन्हें उतनी सुख सुविधा जो नहीं मिलती थी। एक रोज़ शिखा के पति दीपक ने छोटे भाई के पूरे परिवार को खाने पर बुलाया। शिखा ने दाल भरकर पूड़ी, खीर और चटनी सब बनाई। शिखा की सास रीता जी बोली, बहू आज हम सब आए थे तो कुछ अलग बनाती, ऐसा खाना तो हम आए दिन खाते हैं। शिखा के देवर सुशांत बोले, माँ मुझे तो घर का खाना ही अच्छा लगता है, मेरे घर में तो नौकर ही खाना बनाता है। बीवी के हाथ का खाना तो कभी नसीब भी नहीं हुआ, कम से कम भाभी के हाथ का खाना खाने दो। प्रीति बोली, भाभी अगर बना नहीं सकती थी तो बाहर से मंगवा लेती और अगर पैसे की दिक्कत थी तो मुझसे ले लेती, आप कुछ ज़्यादा ही कंजूसी करती हैं। तभी सुशांत ने बात बदली और नव्या से बोले, नव्या बेटा मैंने सुना तुमने अपनी अंग्रेजी की ट्यूशन छोड़ दी। नव्या बोली, जी चाचा जी, और अपनी माँ की ओर देखने लगी। सुशांत बोले।
क्यों भाभी, क्यों बंद करवा दिया? दीपक बोले, थोड़ी दिक्कत है। और नव्या बोली कि वो अंग्रेजी खुद पढ़ लेगी और कोई बात नहीं, तुम खाना खाओ। प्रीति बोली, भैया आप हम लोगों को पराया समझते हैं, तभी तो हम लोगों से मदद नहीं मांगते हैं। उस पर रीता जी बोली, बहू अपनी नाक को इतना भी ऊंचा मत करो कि घाटा खुद का हो। अगर किसी से मदद मांग लोगी तो तुम छोटी नहीं हो जाओगी। दीपक और सुशांत खाना खाकर बाहर बैठने के लिए चले गए। यहाँ प्रीति और रीता जी बात बात पर शिखा को टोक रही थी। शिखा बोली, रहने दो देवरानी जी, देख लिया कौन कितने अपने हैं। और मम्मी जी, आप अगर मेरी अपनी होती तो क्या आप अपने बड़े बेटे के घर पर नहीं रहती, पर आपको भी अपने सुख सुविधा से मतलब है। प्रीति बोली, भाभी भड़क क्यों रही हैं, मैं तो मजाक कर रही थी। शिखा बोली, मैंने तुम्हें अपना समझकर मदद का हाथ बढ़ाया था, पर तुमने उसका क्या किया? मैंने अपने सुख सुविधा के लिए नहीं, अपने बच्चों की पढ़ाई के लिए तुमसे मदद मांगी। तुमसे अच्छे तो हमारे पड़ोसी हैं जिन्होंने बच्चों की पढ़ाई को महत्व दिया और अपना पेट काटकर हमारी मदद की। तो बताओ कि कौन अपने हैं और कौन पराए। सुशांत ने सारी बात सुन ली और बोला कि आपने पैसों की कमी के कारण नव्या की अंग्रेजी ट्यूशन बंद करवाई। प्रीति, ये मैं क्या सुन रहा हूँ, जब भाभी ने तुमसे मदद मांगी तो तुमने उनकी मदद नहीं की। भैया आपने भी मुझे कुछ नहीं कहा। दीपक बोले, ये भी मुझे अपनी तकलीफ़ कहाँ बताती है, अब तुमसे क्या छुपाऊँ, कितने महीनों से तनख्वाह आधी मिल रही थी, वो तो ये किसी तरह घर चला रही है, पर इसकी कुछ सहेलियों ने इसकी मदद कर दी। सुशांत ने जैसे ही अपने बटुए की तरफ अपना हाथ किया, शिखा हाथ जोड़कर बोली, देवर जी माफ़ कीजिएगा, पर मैं आपसे कोई मदद नहीं ले सकती, मदद लोग अपना समझ कर करते हैं। ये बात तो मैं सीख गई हूँ कि बुरे वक्त में अपने भी साथ छोड़ जाते हैं, पर कोई बात नहीं, मैं इस चीज़ की आँच अपने रिश्तों पर नहीं लाने दूंगी। आपने हमारे लिए सोचा, इतना ही हमारे लिए बहुत है। अगली बार ज़रूर आइएगा। सुशांत हाथ जोड़कर अपने भैया भाभी से माफ़ी मांगी और अपनी माँ को बोला, इसको तो मैं कुछ कह नहीं सकता हूँ, ये पराई है, पर आप तो माँ हो, पोते पोती बेटे बहू में अंतर कैसे कर सकती हैं। आज मुझे लग रहा है इतना पैसा कमाते हुए भी मैं बहुत गरीब हूँ। और सर झुकाकर वो परिवार के साथ वहाँ से चले गए। ईश्वर के घर में देर है अंधेर नहीं। शिखा के साफ मन ने उस ईश्वर के मन को भी पिघला दिया। कुछ समय बाद दीपक को उसकी बची हुई तनख्वाह के पैसे जोड़कर एक साथ मिले और शिखा की सारी परेशानियों का हल हो गया। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। कहानी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।